ऐसे ये कुछ क्वेश्चंस और रह गए थे। तो एक तो देखो ये क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में एक्स स्क्वायर हमको दे रखा है। अब हमको क्या करना है, x plus one upon x की वैल्यू निकालनी है। It means अब हमको क्या है, ओरिजिनल टर्म दे रखी है, अब हमको इसमें कुछ ना कुछ ऐसा ऐड करना है कि इससे क्या है कि ये एक आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाए। जैसे देखो अगर मुझे पता, देखो जो चीज़ आपको बनानी पड़ती है, जैसे आपको क्या बनाना है, x plus one upon x बनाना है, इसकी वैल्यू निकालनी है, तो आप क्या करो इसका होल स्क्वायर करके देख लो, क्योंकि यहाँ पावर टू लग रही है कि इसका होल स्क्वायर हम क्या लिख सकते हैं। तो आपको पता है सर ये ए है और ये सारा बी है, तो ए की पावर टू प्लस में बी की पावर टू प्लस में टू, डॉट का मीनिंग मल्टीप्लाई है, ए इंटू में बी। तो आपने देखा ये तो बन गया एक्स स्क्वायर और ये बन गया वन, वन का स्क्वायर वन ही होगा और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया, और ये यहाँ एक्स से एक्स कट सकता है, मतलब क्या बनेगा टू। अब आपको पता है अगर आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस में वन अपॉन एक्स स्क्वायर है और इसमें और इन दोनों में क्या डिफरेंस है भाई, प्लस टू का डिफरेंस है। अगर यहाँ मैं प्लस टू लिख दूं तो इस चीज़ को मैं क्या लिख सकता हूँ, x plus one upon x का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। तो सेम एज इट इज क्या करेंगे हम, ऐड करेंगे बोथ साइड, क्योंकि इक्वेशन मेरी कब तक चेंज नहीं होती है जब तक दोनों साइड में सेम नंबर का प्लस करूँ, सेम नंबर का माइनस या सेम नंबर का multiply. Add both side two, क्योंकि टू की हेल्प से ये आइडेंटिटी बनेगी। तो मैंने बोला एक्स स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस में two equals to twenty seven plus में टू। तो अब आप बोलोगे सर इसको तो मैं लिख सकता हूँ x plus one upon x का होल स्क्वायर, क्योंकि ये तो आइडेंटिटी होती है, क्योंकि हमने देखा था यहाँ से। तो और इधर क्या बन जाएगा ट्वेंटी नाइन, बट मुझे तो खाली x plus one upon x के की वैल्यू निकालनी है, मतलब it means मुझे पावर टू को उधर शिफ्ट करना पड़ेगा। और जब हमको पता पावर टू उधर शिफ्ट होती है तो वो किस में चेंज हो जाती है, रूट में, और रूट जब उधर शिफ्ट होता है तो किस में चेंज हो जाता है, पावर टू में। तो x plus one upon x की वैल्यू क्या आएगी, root of nine twenty nine, जो एक ही एक नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, तो इसकी वैल्यू यही होगी। ऐसे ही अब देखो हमको क्या निकालना, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, मतलब हमको क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड। ऐसी चीज बनानी है तो ऐसी चीज, यहाँ तो बिना स्क्वायर वाला नंबर है, इसमें उल्टा करना है, तो हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। जब हम स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे तो यहाँ x प्लस का वाई था और यहाँ था ट्वेल्व, तो यहाँ भी पावर टू लगा दी और यहाँ भी पावर टू लगा दी, हमारी कोई इक्वेशन चेंज नहीं होगी अगर दोनों तरफ ए की पावर टू प्लस में बी की पावर टू प्लस में टू इंटू में ए इंटू में बी इक्वल्स टू ट्वेल्व का वन फोर्टी फोर बनेगा।
अब देखो यहाँ एक्स स्क्वायर आ गया, यहाँ वाई स्क्वायर आ गया, यहाँ टू की जगह टू, यहाँ एक्स वाई की वैल्यू क्वेश्चन में पहले की बनती कितनी थी भाई, twenty four, sorry forty, equals to one forty four. अब आपको पता है हमें तो खाली एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की वैल्यू निकालनी थी। राइट हैंड साइड में वन फोर्टी फोर चल रहा था, ट्वेंटी एट को इसमें से माइनस कर देंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर इक्वल्स टू क्या आएगा, इन दोनों का सब्ट्रैक्शन। वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इनका सब्ट्रैक्शन कितना आएगा। ये दोनों है, आपको इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है सिंपल। तो सबसे पहले इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो एक्स की मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर से करेंगे, एक्स की पावर फोर बनेगा, फिर इसकी मल्टीप्लाई दूसरे के साथ, यहाँ प्लस का साइन है या माइनस का साइन है, माइनस का साइन आएगा एक्स की पावर थ्री, इसकी मल्टीप्लाई तीसरे के साथ, यहाँ प्लस का साइन है, यहाँ भी प्लस का साइन है तो प्लस का साइन आएगा एक्स की पावर टू। फिर इसकी इसके साथ करेंगे क्योंकि हर किसी नंबर की हर किसी के साथ होनी है, तो एक्स की पावर थ्री बनेगा, फिर इसकी इसके साथ करोगे तो माइनस का एक्स की पावर टू बनेगा, फिर इसकी इसके साथ करोगे तो प्लस का एक्स बनेगा। वन की करोगे तो एज it is आ जाएगा एक्स की पावर टू माइनस का एक्स प्लस का वन। अब जस्ट आपको देखना है कोई रिपीटेड टर्म तो नहीं है, एक्स की पावर फोर है कहीं पूरे एक्सप्रेशन में नहीं है, एक्स की पावर थ्री है, हाँ सर ये रहा, दोनों अलग अलग साइन वाले हैं तो ये कट जाएंगे। एक्स की पावर टू देखो सर, हाँ ये रहा, ये भी दोनों अलग अलग साइन वाले कट जाएंगे। एक और एक्स की पावर टू है तो वो प्लस का है तो ये एक्स की पावर टू आ गया, एक ये प्लस का एक्स है और ये एक माइनस का एक्स है तो ये भी कट गए। तो अब क्या बचा सर, वन बचा प्लस का वन। तो इन दोनों की जो मल्टीप्लाई होगी वो क्या होगी ये। अब इन दोनों की जो मल्टीप्लाई आप सिंपल वे में भी कर सकते हो डायरेक्ट, बट जब आपके पास लॉन्ग मल्टीप्लीकेशन होगी तो आइडेंटिटी बनाओ। तो ये दोनों सेवेंटी के ज़्यादा क्लोज हैं तो इसको मैं लिख सकता हूँ सेवेंटी माइनस टू और इसको लिख सकता हूँ सेवेंटी प्लस टू। अब आपको पता चल गया सर ये तो ए माइनस बी और ए प्लस बी की आइडेंटिटी बन गई है, तो इसको क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर। तो ये क्या होगा, सेवेंटी का स्क्वायर माइनस में टू का स्क्वायर, सेवेंटी का square four four T nine और डबल जीरो माइनस में फोर। It means ये क्या बनेगा, अब बोलो ये फोर एट नाइन सिक्स बनेगा। ओके, तो ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट, अब इसमें a plus B का होल स्क्वायर बनेगा, a की जगह क्या आ रहा है भाई, टू एक्स आ रहा है तो इसकी पावर टू लग जाएगी, b की जगह क्या आ रहा है थ्री वाई तो उसकी पावर टू लग जाएगी, प्लस में टू ए बी, टू की जगह टू, ए की जगह टू एक्स और बी की जगह थ्री वाई, तो टू टू जो फोर, फोर ऑफ एक्स की पावर टू, थ्री थ्री जो नाइन, नाइन ऑफ वाई की पावर टू, कॉन्स्टेंट कॉन्स्टेंट का मल्टीपल टू टू जो फोर, फोर थ्री जो twelve, twelve of x Y. यहाँ ए की जगह क्या है फाइव बी, मतलब फाइव बी की पावर टू प्लस में बी की जगह क्या है वन अपॉन में टू, उसकी पावर टू माइनस में टू ए बी। माइनस क्यों आया, क्योंकि यहाँ माइनस का साइन था। अभी मैं आइडेंटिटी बताऊंगा जब और देखना, टू ए की जगह फाइव बी और बी की जगह वन बाई टू।
इस टू से ए टू कट जाएगा क्योंकि तीनों मल्टीप्लाई में। फाइव का ट्वेंटी फाइव ऑफ बी की पावर टू बनेगा, प्लस में वन का वन और टू का फोर माइनस में फाइव बी, ये इसका क्या बनेगा, होल स्क्वायर। ध्यान से देखो, इसको जब हम ओपन करेंगे ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर की मल्टीप्लाई करनी है इनसे।